नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संदीप और आप सभी का welcome है नथिंग Impossible के यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छा रहना चाहिए। किसी चीज़ की टेंशन लेने से वो दूर नहीं होती, उसके लिए कार्य करना पड़ता है, चाहे परीक्षा के संदर्भ में हो या ज़िंदगी में किसी प्रकार की समस्या हो। तो उसके लिए जब आप कार्य करते हैं तभी आपको उससे मुक्ति मिल सकती है। परीक्षा की तैयारी के संदर्भ में बात करें तो आप जितने अच्छे से तैयारी करेंगे, एग्जाम टाइम में प्रेशर भी आपका उतना कम रहेगा, क्योंकि आप बहुत कुछ जानकारी आपके माइंड में होगी जैसे कि आप परीक्षा में पेपर को सॉल्व कर पाएँ। लेकिन चलिए आज के इस वीडियो में हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो परीक्षा के संदर्भ में है कि दो हज़ार इक्कीस में UGC नेट की परीक्षाएं कब आयोजित की जाएंगी और उसके फॉर्म कब भरे जाएंगे। इसके साथ साथ एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन और है कि जून 2020 के जो ई सर्टिफिकेट हैं वो आ चुके हैं, तो जिन विद्यार्थियों ने नेट क्वालिफाई किया है वो अपने ई सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो पहले हम परीक्षा के संदर्भ में बात करते हैं। तो जैसे कि आप जानते हैं कि इस पेंडेमिक को लेकर बहुत सारे विद्यार्थियों के मन में ये दुविधा सी होगी कि हमारा एग्जाम कब कंडक्ट कराया जाएगा, इसका कोई एक्यूरेट डेट नहीं है। क्या पहले के जो पैटर्न चलते थे परीक्षा के उसी प्रकार से परीक्षा कराए जाएंगे या कुछ उसमें फेरबदल होंगे। तो आपके जानकारी के लिए मैं बता दूं कि आपकी जो परीक्षा है 2021 में उसके फॉर्म मार्च में भरे जाएंगे और जून में जो है आपका पेपर कराया जाएगा। लेकिन मार्च में कब फॉर्म भरे जाएंगे इसका कोई डेट कंफर्म नहीं है और जून में कब पेपर कराया जाएगा इसके बारे में भी कोई डेट कंफर्म नहीं है। तो अगर जैसा कोई इन्फॉर्मेशन हमें मिलता है ऑफिशियल वेबसाइट से UGC नेट के या NTA के, तो उसके बारे में मैं जानकारी आप सभी के साथ साझा करूंगा। लेकिन देखिए फॉर्म भरने का जो टाइम है वो आपको 30 दिनों का दिया जाएगा, उसके बाद से जो करेक्शन का टाइम होता है 5 से 6 दिन का, वो भी आपको मिलेगा। लेकिन आपकी रही बात तैयारी की, तो तैयारी आप अभी से करिए, अच्छे से करिए। ऐसा नहीं कि एग्जाम के एक महीने का समय बचा हुआ है तब से आप तैयारी करेंगे तो फिर से आप क्या होंगे कि फ्रस्ट्रेशन में आ जाएंगे, आप प्रेशर में आ जाएंगे, क्योंकि बहुत सारा कुछ पढ़ना होता है। अभी आपके पास पर्याप्त समय है, आप पूरे सिलेबस को अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर सकते हैं। तो अपनी तैयारी को जितना ज़्यादा बेहतर हो सके उतना बेहतर कर लीजिए, ताकि परीक्षा में बैठते ही ऐसा कोई क्वेश्चन न लगे कि ये क्वेश्चन मुझे आता नहीं है। आपको ऐसा लगना चाहिए कि मुझे लगभग सारे क्वेश्चन आते हैं और उसे मैं सॉल्व कर लूँगा। तो ये रही तो अभी पहले टॉपिक की बात, परीक्षा के संदर्भ में हमने बात किया कि परीक्षा का जो फॉर्म है 2021 में कब भरा जाएगा और साथ ही साथ कब उसका पेपर होगा। दूसरा यहाँ पे इंपॉर्टेंट अपडेट है कि जून 2020 के जो विद्यार्थी हैं, जून जून में जिन्होंने एग्जाम दिया था UGC नेट का, उनके ई सर्टिफिकेट यहाँ पे आ चुके हैं। देखिए यहाँ पे एक लिंक आपको मिल जाएगा। जैसे ही UGC नेट के वेबसाइट पे आप नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करते हैं, इंपॉर्टेंट लिंक का यहाँ पे ऑप्शन देता है और उसके बाद नीचे यहाँ पे देखेंगे ई सर्टिफिकेट का एक आपको ऑप्शन मिल जाएगा। जब आप इसको क्लिक करते हैं तो एक पेज खुल जाएगा। यहाँ पर देखिए जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे एक पेज ओपन हो जाएगा और जैसे ही नीचे इसको आप स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ इंफॉर्मेशन भरने होंगे। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे कि कैंडिडेट लॉगिन एरिया है ये, और यहाँ पे आपको सेलेक्ट इंस्टीट्यूशन यानी कि आप UGC नेट के विद्यार्थी हैं या सीआईएसआर UGC नेट के, तो आपने UGC नेट का एग्जाम दिया तो इसको क्लिक करेंगे। और इसके बाद यहाँ पे इंटर कैप्चा कोड, आपको ये कैप्चा जो कोड है इसको इंटर करना है और उसके बाद से जो है नेक्स्ट कर देना है। तो आपका देखिए सेवन एट और उसके बाद एट फोर और नाइन थ्री, यहाँ पे ये कैप्चा कोड है और इसको प्रोसीड कर देंगे। प्रोसीड करने के बाद एक और पेज खुलेगा यहाँ पे, और यहाँ पे आपको लगभग बहुत कुछ डिटेल्स भरने होंगे। इसके बाद से आपका ई सर्टिफिकेट क्या होगा, ओपन हो जाएगा। देखिए यहाँ पे पहले रोल नंबर भरना होगा आपको। पहला यहाँ पे जो है आपका रोल नंबर का ब्लॉक है, फिर उसके बाद से यहाँ पे तीन जो बॉक्स बना हुआ है इसमें डेट ऑफ बर्थ भरना है आपका, पहले में डे, दूसरे में मंथ और तीसरे में ईयर्स। और उसके बाद से नीचे देखिए एग्जाम सेशन यहाँ पे जून 2020, अगर जून 2020 में आपने एग्जाम दिया है तो उसका ये सेशन आप भर सकते हैं। और इसके नीचे देखिए यहाँ पे जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको और भी ई सर्टिफिकेट के संदर्भ में जानकारी, जैसे जून 2020 के ई सर्टिफिकेट यहाँ पे अवेलेबल है, दिसंबर 2019 में जो एग्जाम हुए थे उसके भी ई सर्टिफिकेट अवेलेबल हैं, और जून 2019 में जो एग्जाम हुए थे उसके भी ई सर्टिफिकेट इस समय अवेलेबल हैं। तो अगर इनमें से अगर आपका कभी भी एग्जाम हुआ है और आपने UGC नेट क्वालिफाई किया है और आपने अपने सर्टिफिकेट को डाउनलोड नहीं किया, तो आप इनमें से यानी जून 2020 या दिसंबर 2019 या जून 2019 में से किसी भी सत्र में आपने एग्जाम क्वालिफाई किया तो आप अपने ई सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए एक हार्ड कॉपी जो है अपने पास हमेशा होना चाहिए ई सर्टिफिकेट का, UGC नेट का। अगर आप किसी कॉलेज में जाते हैं पढ़ाने के लिए तो वहाँ पे जो है आपसे नेट की रिक्वायरमेंट मांगी जाती है, तो वहाँ पे आपको हार्ड कॉपी देना पड़ेगा जीरोक्स का। तो जब आपके पास हार्ड कॉपी रहेगा तभी तो आप जीरोक्स कराएंगे। तो अपना ई सर्टिफिकेट जरूर डाउनलोड करें। और परीक्षा की तैयारी जो है आप अभी से कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास ऐसा नहीं रहे कि समय का अभाव हो, आपके पास समय पर्याप्त है और अपनी तैयारी को आप बेहतर कर सकते हैं। तो आशा करता हूं कि ये सभी जानकारी आप सभी को पसंद आई होगी, और ये जानकारी कहीं से भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, दूसरे दोस्तों को शेयर कर सकते हैं जिनका भी एग्जाम क्वालिफाई है और वो अपना ई सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। और वीडियो कहीं से भी अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, और नए चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इस चैनल पे इसी प्रकार के एग्जाम रिलेटेड बहुत सारी अपडेट, चाहे UGC नेट के संदर्भ में हो, सीआईएसआर UGC नेट के संदर्भ में हो, बहुत सारी अपडेट्स इस चैनल पे मिलती रहती हैं। और इसके साथ साथ UGC नेट फर्स्ट पेपर की तैयारी भी यहाँ पे कराई जाती है, तो आप तैयारी भी कर रहे हैं तो इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक और महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।